आइए हम लोग अपने लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू रखते हैं। रिसेंट अभी जो बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है इक्यावन हज़ार सौ के पास ट्रेड कर रहा है, निफ्टी फिफ्टी का प्राइस पच्चीस एक सौ चालीस के पास ट्रेड कर रहा है। हमारे जो ट्रेड प्लान है वो सेल ऑन राइज के हैं। सेल ऑन राइज में जब भी मार्केट का स्ट्रक्चर हायर साइड ट्रेड करके किसी रेजिस्टेंस एरिया के पास, स्विंग हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो वहां पे आप शॉर्ट करेंगे। शॉर्ट करने का तरीका आपका वही होगा, जब प्राइस एक मेजर ब्रेकडाउन करेगा वहां पर आप डेबिट स्प्रेड के साथ जाएंगे, हायर साइड किसी रेजिस्टेंस के पास से क्रेडिट स्प्रेड से या direct sell on the spot call side OTM strike price. ठीक है, ये ट्रेड प्लान होंगे। कल के सेशन में मैंने आपको मना किया कि आपको बाई सेल ऑन राइज में ऑप्शन बाइंग नहीं करनी। ऑप्शन बाइंग कई लोग पूछ रहे थे क्यों नहीं करनी, कितना पैसा। कल मैंने आपको समझाया ना सर क्यों नहीं करनी, फिर भी पूछ रहे हैं। अगर नहीं समझ आता है अभी देख लीजिए। मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, इक्यावन एक सौ चौंतीस। कल की क्लोजिंग क्या है, कल की क्लोजिंग है इक्यावन हज़ार सौ। बाजार वहां से सौ पॉइंट ऊपर है, यहाँ पे लगभग सौ पॉइंट का ये आपको बैंक निफ्टी हायर प्राइस पे दिखेगा। और इधर आइए, मैं आपको दिखाऊं अगर डाटा तो देखिए इक्यावन हज़ार छः सौ का कॉल चालीस पॉइंट, बहत्तर परसेंट गिर गया। इक्यावन हज़ार सौ का पुट अड़सठ पॉइंट, दो सौ रुपए गिर गया, एट सिक्सटी एट परसेंट। इक्यावन हज़ार का पुट एट्टी परसेंट डाउन है, दो सौ पॉइंट डाउन है सर। तो आप ऐसे प्राइस में आप कहेंगे नहीं कॉल ऑप्शन बायर्स प्रॉफिटेबल होंगे। अरे सर कॉल ऑप्शन बायर्स क्या कोई भी प्रॉफिटेबल नहीं है। देखिए यहाँ पर इसी इन गलतियों से जब तक आप बच नहीं रहे, देखिए 55% टोटल प्रीमियम का डिके है, सौ रुपए, ठीक है। तो जो भी कल लास्ट टाइम पे कॉल ऑप्शन बाइंग करके गए, अभी रिसेंट मार्केट सिनेरियो में क्या है, हर ट्रेड आपका लॉस में है, चाहे आप लॉन्ग करके जाइए तो चाहे शॉर्ट करके जाइए। तो ऑप्शन बाइंग से बचिए सर, ऑप्शन बाइंग से जब तक आप नहीं बचेंगे तब तक समझ लीजिए दिक्कत है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपने समझते हैं चीज़ों को, एक एक पॉइंट को हम लोग क्लियर करेंगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अच्छा, जब हमारे सेल ऑन राइज, जब प्राइस हायर साइड जाएगा तो राइज करने पर हमको सेल करना है, ठीक है। तो मैंने कहा लॉन्ग की पोजीशंस को नहीं ट्रेड करना है, लॉन्ग की पोजीशंस को लेना ही नहीं, वो ट्रेड प्लान का हिस्सा ही नहीं है। ये कई लोगों ने डाउट किया कि लॉन्ग की पोजीशंस का एग्जीक्यूशन क्यों ना किया जाए जब प्राइस ये शार्प मोमेंटम भी करता है। अरे सर, जब आप ट्रेंड के फेवर का ट्रेड एग्जीक्यूशन करते हैं ना तो आपका एक्यूरेसी 80% और जो भी सेटअप आप ट्रेड करेंगे उसके सही होने की संभावना लगभग लगभग पूरी की पूरी है। और जब आप ट्रेंड के अगेंस्ट किसी प्राइस को ट्रेड कर रहे होते हैं वहां thirty to forty percent accuracy रह जाती है आपकी, फिर आप क्या ही सही होके कीजिएगा जब इतना कम एक्यूरेसी है, ठीक है। तो इन चीज़ों पे ध्यान दीजिए, वहां पे काम कीजिए। अच्छा, कई लोग पूछ रहे थे कि आपने बताया कि इक्यावन पाँच सौ और इक्यावन छः सौ के ऊपर जब प्राइस अपना कैंडल क्लोज करेगा दो घंटे का, उसके हाई ब्रेक होंगे तब आप लॉन्ग करेंगे, ठीक है। तो लॉन्ग करने की कंडीशन क्या होगी, किस तरीके से समझा जाएगा कि अब यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशंस ली जा सकती हैं। अभी जैसे इंपैक्ट हाई आपके बन गए इक्यावन सात सौ के पास, अब जब ये हाई ब्रेक होंगे पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर, इसके ऊपर प्राइस क्लोज, तब आप लॉन्ग की पोजीशंस को ट्रेड करेंगे, इसके पहले नहीं। अभी रिसेंटली आपका स्विंग हाई प्राइस क्या है आवरली टाइम फ्रेम पे, यहाँ देख लीजिए, ये आपके स्विंग हाइज लगे हुए हैं, मार्क कर लीजिए, ये स्विंग हाई और इसके साथ ये स्विंग हाई, ठीक है। और प्राइस जब जब राइज करे तो सिर्फ शॉर्ट कीजिए और कुछ नहीं। राइज करने के बाद सेल करने में आपको बहुत मुनाफे हैं सर, बार बार यही बात समझा रहा हूँ। प्राइस ने एक इंपैक्ट हाई लगाया, दोबारा ऊपर जाने की कोशिश किया, जैसे ही अंदर आया स्विंग हाई का एसएल डालिए, शॉर्ट कीजिए। सिंपल टेक्निक के साथ काम कीजिए, इंगल्फिंग पे शॉर्ट कीजिए, पिनबार कैंडल पे शॉर्ट कीजिए। शॉर्ट पोजीशंस में जब आप ट्रेड कर रहे होंगे तो आपकी गलती की गुंजाइश ना के बराबर होगी। अभी जैसा मार्केट कंडीशन है, जब ब्रेकडाउन मिले तब वहां पर डेबिट स्प्रेड बनाइए, ठीक है। जब रेजिस्टेंस के पास शॉर्ट कर रहे हैं तो क्रेडिट स्प्रेड पे काम कीजिए, रेजिस्टेंस के पास शॉर्ट करें, इन दोनों में बड़ा डिफरेंस होता है, डेबिट स्प्रेड और क्रेडिट स्प्रेड, ठीक है। क्लास के ट्रेडर समझ रहे होंगे जो मैं आपको बता रहा हूं, जो लोग सेशंस में आते हैं वो सारी चीजें क्लियर कर रहे होंगे। अच्छा, जब प्राइस हायर डायरेक्शन मोमेंटम कर रहा है यहाँ से, ये आज से आज, आज आपकी ओपनिंग का प्राइस है यहाँ पर, ये आपका पहला नौ पंद्रह का कैंडल, प्राइस रुका रहा रुका रहा, उसके बाद हायर डायरेक्शन मोमेंटम कर रहा है, जैसे ये निफ्टी का प्राइस है, ठीक है। प्राइस यहाँ पे आज ओपन करता है, ओपन करने के बाद consolidation consolidation higher direction momentum करता है। तो यहाँ पे लॉन्ग क्यों ना किया जाए, कैसे पता लगता है कि लॉन्ग सिनेरियोज नहीं? अरे सर आप ये समझ लीजिए कि जहां पर रिटेलर्स, अ, कहीं इंटरेस्टेड होंगे तो वहां पर मोमेंटम नहीं आएगा, और इंस्टीट्यूशंस अगर अपनी पोजीशन नहीं बना रहे हैं तो मोमेंटम नहीं आएगा। तो कहीं पर रिटेलर इंटरेस्टेड है और इंस्टीट्यूशन अपनी पोजीशन नहीं बना रहा है तो उस, उस डायरेक्शन में मोमेंटम आ सकता है क्या? बहुत रेयर केस है कि कोई डायरेक्शनल ट्रेंड आपको मिल जाए, बहुत कम संभावना रहेगी, बहुत रेयर केस है। कैसे समझते हैं? अरे सर वॉल्यूम के प्राइस को आप देखेंगे, अब देखिए मार्केट हायर साइड सौ रुपए का भाव है, सौ से चलते हुए सौ रुपया पचास पैसा, एक सौ एक रुपया, एक सौ दो रुपया, एक सौ तीन रुपया, ऐसे चलते हुए राइज कर रहा है, ठीक है। अब जब प्राइस राइज कंडीशन में है उस समय क्या हो रहा है, वॉल्यूम लगातार डाउनफॉल है, वॉल्यूम लगातार डिक्रीज है, मतलब institution less interested and retailer are buying. जो रिटेलर है वो खरीद रहे हैं और इंस्टीट्यूशंस अपनी पोजीशंस बना रहे हैं। इंस्टीट्यूशंस का ही वॉल्यूम आपको यहाँ दिखेगा, वही इतनी बड़ी खरीदारी बिकवाली करते हैं, रिटेलर्स के वॉल्यूम तो छुप जाते हैं सर, तो उनको तो बस खरीदारी कराई जा रही है ट्रैप करने के लिए। मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे, ये देखिए वॉल्यूम आपको स्पॉट चार्ट पे नहीं दिखता है, कई लोग पूछ रहे थे, वॉल्यूम दिखता है आपको फ्यूचर्स के चार्ट पर। कहाँ दिखता है सर? फ्यूचर्स के चार्ट पर। यहाँ पे आइए, ये अक्टूबर का आपका फ्यूचर रहा, यहाँ पे जाइए और जाने के बाद देखिए वॉल्यूम यहाँ पर सर्च कीजिए, ठीक है, ये, ये आपके लिए वॉल्यूम। अब जरा ध्यान दीजिए, प्राइस की ओपनिंग से लेके गौर कीजिएगा, ठीक है। प्राइस की ओपनिंग होती है यहाँ पर नौ पंद्रह का ये पहला कैंडल, यहाँ पर, यहाँ से लेकर प्राइस जब कंसोलिडेट करता है वॉल्यूम लगातार गिर रहा है, ठीक है। एक कैंडल हायर साइड बना, वॉल्यूम का कैंडल देखिए, अनयूजुअल कैंडल सर, कभी भी एक कैंडल के अगेंस्ट में इतने बड़े दो कैंडल लगातार खड़े हो जाए, एक कैंडल या दो कैंडल, वो अनयूजुअल कैंडल है। अब प्राइस जब यहाँ पे आया फिर ऊपर गया तो लगातार वॉल्यूम डिक्रीज है, लगातार डिक्रीजिंग वॉल्यूम। तो यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ढूंढिए, स्विंग हाई को देखिए, स्विंग हाई के पास शॉर्ट कीजिए सर, सिंपल टेक्निक है। देखिए यहाँ पे आइए, ये आपके स्विंग हाई के प्राइस है। प्राइस इसके ऊपर जा रहा है मतलब ट्रैपिंग करेगा, बायर्स को ट्रैप करेगा सर, सीधी सी बात है। जब ऐसा प्राइस कोई एक्ट कर रहा है तो यहाँ पर जाने के बाद जब भी प्राइस इसके नीचे लौटे तो शॉर्ट कीजिए। देखिए मार्केट में आपके प्रॉफिटेबिलिटी के बहुत सारे चांसेस, कल हम लोग जो पोजीशन ट्रेड करके गए उसका परिणाम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, भाई हम लोग शेयर कर देंगे, ठीक है। कल हम लोगों के पास जो पोजीशन होल्डिंग था वो क्या था सर, ऊपर से हम लोग शॉर्ट कर करके बैठे हैं तिरपन पाँच सौ चौवन हज़ार, ये सारे स्ट्राइक प्राइस कॉल साइड से, और नीचे से जो स्ट्राइक प्राइस हम लोग लेके बैठे हैं सैंतालीस पाँच सौ अड़तालीस हज़ार, ये सारे पुट स्ट्राइक प्राइस। अब मार्केट कहीं भी ट्रेड करे हमको हर हाल में प्रॉफिट होना होता है सर, इसीलिए हेजिंग में हम लोग प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ है। अब इंट्राडे में जो हम लोगों के पास पोजीशन होल्ड है, ऊपर से हम लोगों ने तिरपन आठ सौ का कॉल शॉर्ट किया हुआ है, नीचे से हम लोगों ने उन, उन अड़तालीस पाँच सौ का पुट शॉर्ट किया हुआ है। अब इस पोजीशन की होल्डिंग में हम लोग बैठे हैं, देखें कैसे एक पैसे का लॉस हो जाए, लगातार प्रॉफिट आ रहा है। हम हर सेशन में हमारा यही काम है सर। आप लोग जब तक ऑप्शन बाइंग से अपनी पोजीशन को, और ये बात मैं रिपीटेटिव बोल रहा हूँ, बार बार दोहरा रहा हूं कि ऑप्शन बाइंग से हट जाइए। या तो आप इतना स्किल आपके अंदर हो कि दो तीन साल आपने बाजार में प्राइस एक्शन पे काम कर लिया हो, आप जानते हो कि लेवल्स को कैसे ट्रेड करना है, पोजीशन को कैसे स्क्वायर ऑफ करना है, कब मोमेंटम का प्रेडिक्शन होगा, कब आप ये बोल पाएंगे कि पंद्रह से बीस मिनट में मोमेंटम आएगा, तब ऑप्शन बाइंग की जाती है सर। उसके अलावा जब आपको देखिए ये हायर साइड मोमेंटम है, प्राइस को समझिए, यहां पर ये प्राइस हायर डायरेक्शन, कितना आसान होता है लोगों के लिए प्रॉफिटेबल होना और उन्हीं TRADERS के लिए कितना मुश्किल हो जाता है लॉस और प्रॉफिट्स में आना, बहुत मुश्किल कर देते हैं लोग। कैसे? अपना आपका खुद का साइकोलॉजी सर। ये आपके सामने निफ्टी का डाउन साइड मोमेंटम है, निफ्टी का डाउन साइड मोमेंटम। अभी प्राइस ने लास्ट स्विंग हाई पच्चीस छह सौ तीस से सप्लाई उठाई थी और लो लगा दिए चौबीस नौ सौ के, पच्चीस छह सौ तीस चौबीस, सात सौ पॉइंट की गिरावट है कि नहीं है? सात सौ पॉइंट की गिरावट है। अब प्राइस क्या कर रहा है, मॉर्निंग में जो ट्रेड कर रहा है पच्चीस दो सौ के पास ट्रेड कर रहा है, और ये रेजिस्टेंस एरिया पच्चीस छह सौ से लेकर ये लो, ये क्या है, ये एक रेंज है जिसको आप फेयर वैल्यू गैप कहते हैं। फेयर वैल्यू गैप का मतलब समझिए कि तीन कैंडल्स अगर इस तरीके से बन जाएं कि ये एक कैंडल, ये दूसरा कैंडल और ये तीसरा कैंडल, ठीक है। तो इस कैंडल के हाई और इस कैंडल के लो के बीच में जो गैप है, और ये ट्रेडेबल तभी होगा जब किसी एक स्विंग हाई के पास इस तरीके का मोमेंटम बनाओ। जैसे प्राइस ऐसे चल के गया, अब यहाँ कहीं भी फेयर वैल्यू गैप आ रहा है, कोई मतलब का नहीं है, लेकिन जब प्राइस पुल बैक लेके यहाँ से चला तो इस जगह पे बना फेयर वैल्यू गैप, जब भी प्राइस लौट कर आएगा यहीं से रिटेस्ट होकर हायर साइड जाएगा। अब किसी प्राइस का मोमेंटम डाउन साइड है सर, ठीक है, किसी प्राइस का मोमेंटम डाउन साइड है। अब डाउन साइड में यहाँ भी फेयर वैल्यू गैप है, यहाँ भी फेयर वैल्यू गैप है, यहाँ भी फेयर वैल्यू गैप है, लेकिन एक एक्चुअल फेयर वैल्यू गैप क्या है, जब प्राइस स्पाइक करने के बाद यहाँ से लौट के एक नया लो लगाया तो जो स्विंग लो हाई के पास, इस स्विंग हाई के पास जो फेयर वैल्यू गैप बना लास्ट, वही प्राइस आपके लिए ट्रेडेबल है। प्राइस वहीं से एक रिएक्शन लेगा ही लेगा, तय है आपको प्राइस में मोमेंटम मिलेगा। अब सोचिए प्राइस यहाँ से चलकर जा रहा है और यहाँ पे पहुँच गया पच्चीस दो सौ के पास TRADE कर रहा है। बहुत ध्यान से समझिए, जो चीज़ें बता रहा हूँ सर हिडन जेम है। आप ऐसे समझिए कि आप जब तक ऑप्शन सेलिंग और हेजिंग में काम नहीं करेंगे तो हमेशा आपकी गलतियाँ होती रहेंगी। हेजिंग आपने अगर नहीं किया, आपने स्प्रेड्स को नहीं समझा, स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन को नहीं समझा, गलती होती रहेगी। अब देखिए प्राइस यहाँ पे TRADE कर रहा है मॉर्निंग में पच्चीस दो सौ के पास। आज क्या है, आरबीआई पॉलिसी का सेशन था, तो इवेंट के दिन क्या होता है कि जब भी अगर आपका इवेंट एक बजे है या बारह बजे है तो प्राइस में जो भी आपके प्रीमियम्स होते हैं वो स्पाइक नहीं करते हैं, प्रीमियम सस्टेन करता है सर। सस्टेन मतलब कल जो प्रीमियम है वो थीटा का डिके नहीं होगा, प्राइस वहीं पर रुका रहेगा, मोमेंटम नहीं करेगा, ठीक है। जो सारे स्ट्राइक प्राइस, जैसे ये जितना आप ऑप्शंस में ये सारे स्ट्राइक प्राइस में आप डिके देख रहे हैं सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, अठासी परसेंट, ये मॉर्निंग साढ़े नौ का डिके नहीं, ये साढ़े दस के बाद के सारे डिके हैं, सारा डिके साढ़े दस के बाद। जब भी कोई इवेंट होगा तो इवेंट के जस्ट हिट होते ही प्रीमियम अपना पूरा इरोजन हो जाता है। जितना भी प्रीमियम का वैल्यू होगा, जितना भी इरोजन होगा, होना होगा टाइम की वैल्यू का, वो पूरा एक साथ होगा, ठीक है। अब प्राइस क्या कर रहा है, उसी एक्यूरेट टाइम पे राइज कर रहा है, और राइज करते टाइम में आपने आइडेंटिफाई क्या किया बताइए, बहुत ध्यान से सुन लीजिए, ये लर्निंग्स आपकी बार बार नहीं होती। स्विंग लो एक इंपैक्ट हाई, दूसरा स्विंग लो इंपैक्ट हाई, तीसरा स्विंग लो, अब ये अभी प्राइस यहाँ तक पहुँचा है, ठीक है। अब ये तीन स्विंग लो आपके सामने बने हुए हैं। इन तीन स्विंग लो में अगर आप गौर करें तो दो पॉइंट्स को यहाँ पे बनाइए। लास्ट स्विंग लो में ये कैंडल और ये कैंडल, ये आपके लिए एक गैप हुआ, फेयर वैल्यू गैप। मैंने क्या बताया, एक कैंडल के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा, तीसरा कैंडल इसके नीचे क्लोज करना चाहिए। अगर ये कैंडल इस कैंडल के अंदर ही क्लोज करता तो ये हमारे लिए मेंशन नहीं करते इसको हम यहाँ पर, ठीक है। तो ये कैंडल के बीच में गैप क्या है, ये गैप है आपके लिए। प्राइस की आज की ओपनिंग क्या है बताइए, बहुत ध्यान से सुनिए, पूरा ट्रेड प्लान आपको बता रहा हूं। प्राइस की आज की ओपनिंग क्या है, प्राइस की ओपनिंग है यहां पर सर, प्राइस की ओपनिंग है इक्यावन दो सौ के, पच्चीस दो सौ के पास, ठीक है। अब प्राइस में प्रीमियम से डिके मिला नहीं मॉर्निंग में, और जब मार्केट ऊपर जा रहा है तो प्रीमियम्स राइज भी कर रहे हैं कॉल साइड से, कॉल साइड के प्रीमियम बढ़ भी रहे हैं, और हमको पता है ये लास्ट स्विंग हाई का फेयर वैल्यू गैप है, मोमेंटम डाउन साइड है। हमको क्या करना चाहिए, अगर पच्चीस तीन सौ का बाजार है तो पच्चीस पाँच सौ, पच्चीस छः सौ के स्ट्राइक पे जाकर अपनी पोजीशंस में जितना हायर डायरेक्शन मोमेंटम मिलेगा इस स्विंग हाई तक लगातार एवरेज करेंगे। देखते हैं कोई पैसा आपको घाटा दे जाए, कोई सिंगल अपॉर्चुनिटी आपको लॉस दे जाए तो बताइएगा। एक ट्रेड प्लान को समझिए। अब सोचिए आप क्या कर रहे हैं, समझ लीजिए ये फेयर वैल्यू गैप का प्राइस है, आपकी ओपनिंग है पच्चीस दो सौ के पास। पच्चीस दो सौ का मतलब हुआ ये जो प्राइस है नौ पंद्रह नौ बीस का आप मान लेते हैं, और आप पच्चीस छह सौ की मंथली एक्सपायरी में काम करेंगे निफ्टी की, ठीक है। अब समझिए क्या कर रहे हैं, छोटे टाइम फ्रेम पे आइए, मैं आपको बताऊं ट्रेड प्लान कैसे बनाते हैं। सर आप लोग ट्रेड प्लान नहीं करना जानते हैं, ट्रेड प्लान अगर आप नहीं करना जानते हैं तो कैसे काम चलेगा बताइए। अब ये प्राइस में मोमेंटम, यहाँ प्राइस रुक रहा है, सस्टेन कर रहा है, सस्टेन कर रहा है, सस्टेन कर रहा है, और यहाँ पर हम देख रहे हैं पच्चीस छह सौ का monthly strike price call side.
ठीक है, इकतीस अक्टूबर आपके सामने एक्सपायरी पच्चीस छः सौ, अभी एक सौ सत्तावन का प्राइस चला है। मॉर्निंग का प्राइस देखिए क्या है, यहाँ पर प्राइस सस्टेन कर रहा है एक सौ चालीस बयालीस पैंतालीस, एक सौ चालीस बयालीस पैंतालीस। अब यहाँ पर हम लोगों ने पहला क्वांटिटी एग्जीक्यूट किया एक सौ चालीस पचास के पास, ठीक है। और जब प्राइस ने राइज किया तो राइज करने के बाद 170 पे एवरेज और स्विंग हाई लगा 170, दो क्वांटिटी एवरेज की, तो हमारा एवरेज प्राइस क्या आ गया होगा सर, एक सौ पैंसठ के पास आ गया होगा। अभी प्राइस ट्रेड कहाँ कर रहा है, एक सौ सत्तावन अट्ठावन ट्रेड कर रहा है, ठीक है। और पच्चीस छह सौ का जब आपने अपना हैज बनाया है तो सोचिए आप पच्चीस छह सौ जब तक बाजार क्रॉस नहीं करेगा तब तक आपको कोई घाटा है नहीं। अभी रिसेंट मार्केट अगर आप देखें स्पॉट, ये तो फ्यूचर का प्राइस है दो सौ सत्तावन, स्पॉट प्राइस क्या है एक सौ चालीस, एक सौ चालीस से बाजार को पच्चीस छह सौ जाने के लिए कितना मोमेंटम करना होगा, साढ़े चार सौ पॉइंट। तो साढ़े चार सौ पॉइंट का मार्जिन ऑफ एरर है। जो आप लोग एसएल एरिया रखते हैं ना कि यहाँ पे पच्चीस एक सौ चालीस का बाजार है, पचास पॉइंट ऊपर गया तो घाटा हो जाएगा। अरे सर यहाँ पर साढ़े चार सौ पॉइंट ऊपर से क्रेडिट स्प्रेड डिप्लॉय कीजिए और जब तक प्राइस पच्चीस छह सौ के ऊपर नहीं जाएगा तब तक एक पैसे का रिस्क नहीं, तो ऐसा लेने की कोई जरूरत रहेगी। पच्चीस छह सौ चला भी जाएगा तो भी कोई घाटा नहीं होगा। इस तरीके की जब तक आप पोजीशंस प्लान करना नहीं सीख रहे हैं, अपनी क्वांटिटी को ट्रेड प्लान के तहत नहीं जा रहे हैं, तब तक आप बार बार परेशान होते रहिएगा सर, और बचाने लायक कोई नहीं है बाजार में। आपको ये बात जान लीजिए। आप सोचिए क्योंकि बचाने आएगा नहीं, आप खुद अब खुद बच सकते हैं। आप किसी के कहने पर काम करेंगे, किसी के एडवाइजरी पर, मेरे कहने पे भी काम मत कीजिए, किसी के कहने पर काम नहीं करना है। आपको सेल्फ बिलीव पर प्रैक्टिस करना है, खुद के भरोसे पर जब आप काम कर करके आगे बढ़ेंगे वहीं पर स्किल आता है सर, ठीक है। अभी बैंक निफ्टी का रिसेंट प्राइस देखिए, बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है एक सौ तिरानवे, अब ये हाई क्या लग गए इक्यावन सात सौ। ये मोमेंटम देखकर आपको लगेगा कि लॉन्ग कर देना चाहिए, लेकिन जब पहले से आपने सोच लिया है कि आवरली और टू आवरली टाइम फ्रेम की जब तक आपको क्लोजिंग नहीं मिलेगी तब तक आप लॉन्ग की पोजीशंस नहीं ले सकते, मतलब नहीं ले सकते, ठीक है। यहां पे आइए मैं आपको दिखाऊं, ये two hourly time frame, price की क्लोजिंग क्या है इस कैंडल के अंदर, ये जो कैंडल है इसके अंदर। नेक्स्ट कैंडल देखिए चल के कहां तक गया, सात सौ तक। अब नेक्स्ट कैंडल इसी इक्यावन सात सौ से सेलिंग उठा के, इक्यावन पांच सौ से सेलिंग उठा के जो लो, लो लगा गया इक्यावन हजार पचास, अभी कहां ट्रेड कर रहे हैं इक्यावन दो सौ। मैंने आपको क्या बताया था, ध्यान कीजिए, कल के सेशन की बात है, मैंने आपको बताया था कि डेली टाइम फ्रेम पर बना ये बड़ा कैंडल जब तक इसके अंदर प्राइस एक मिडिल में अगर एक कैंडल क्लोज हो गया तो इसके हाई और इसके लो के अंदर जब तक प्राइस रहता है तब तक प्राइस कंसोलिडेट करता है। ये बेस्ट टाइम टू ट्रेड है स्ट्रेडल और स्ट्रेंगल। जो ट्रेडर्स स्ट्रेडल और स्ट्रेंगल को ट्रेड कर रहे हैं वो मोस्ट प्रॉफिटेबल ट्रेडर है। जैसे स्ट्रेडल और स्ट्रेंगल को ट्रेड करने का मतलब हुआ कि मॉर्निंग में आपने क्या किया, इक्यावन हजार के कॉल पुट सेल किए, ठीक है, इक्यावन हजार के कॉल पुट। अगर आप इक्यावन हजार के कॉल पुट सेल करेंगे तो क्या होगा बताइए, यहाँ पे प्रीमियम्स मैं आपको दिखाऊं, इक्यावन हजार की सीईपी, ये नौ अक्टूबर इक्यावन हजार का कॉल और ये इक्यावन हजार का पुट, इसमें 227 पॉइंट का प्रॉफिट है, इसमें 30 पॉइंट का प्रॉफिट है। नेट प्रॉफिट आपका कितना हुआ 260 पॉइंट सिर्फ स्ट्रेडल में। बाजार वहीं का वहीं है, 200 पॉइंट बैंक निफ्टी ऊपर ट्रेड कर रहा है और आपका जो प्रॉफिट है वो कितना है 260 पॉइंट है। बताइए किसी ऑप्शन बायर का ये प्रॉफिट है? सिर्फ सेलिंग और हेजिंग करने वाले ट्रेडर जो इंट्राडे में पोजीशंस को समझते हैं, प्राइस एक्शन के साथ ट्रेड करना जानते हैं। कंसोलिडेशन में भी पैसा कमाना सीखिए सर, सिर्फ मोमेंटम में पैसा नहीं बनता है। जितना पैसा कंसोलिडेशन में बनता है उतना मोमेंटम में आप कभी बना नहीं पाएंगे, ठीक है, चलिए आज के लिए लगभग लगभग चीज़ें आपको क्लियर होंगी। अगर इस सेशन में कोई डाउट रह गया, ये मैंने इसलिए किया कि आपको ब्रीफिंग मिल जाए कि आपको लाइव सेशन में करना क्या होता है। हम, हमारे TRADERS तो अपनी पोजीशंस को प्लान करके बैठे हैं, पोजीशंस में बैठे हुए हैं जो, लेकिन जो यूट्यूब पर आप लोग सेशन देख रहे हैं और बायर है, मैं उनसे कहता हूं कि थोड़ा अवेयरनेस के साथ काम कीजिए और जिम्मेदारी पकड़िए सर अपनी, कि आप जिम्मेदार हैं, वो आपका पैसा है जो आप गवा देते हैं इस बाजार में। ठीक है, चलिए धन्यवाद।